नमस्कार दोस्तो टेलीवूड खबरी चैनल पर आपका स्वागत है मैं हूँ मेक सिंग बाटी और टेलीविजन जगत के एक नई खबर लेकर मैं फिर से हाजिर हूँ आली में नोईडा में अविद रूप से निर्मीत सूपर टेक ट्विन टावर्स को सुपरिम कोड के आदेश पर मातर 9 सेकंड के अंदर द्वस्त कर दिया गया था इन टावर्स में 600 से ज़्यादा लोगों ने फ्लेट खरी दे थे इनमें GTV के कुंडली भागय सीरियल में रिस्तब लूथरा का किर्दा नबाने वाले मनीत जोरा भी सामिल थे सूपर टेक ट्विन टावर में अभी नेता मनीत जोरा ने भी एक बड़ी रासी निवेस की थी सोचल मीडिया पर कुंडली भागय कि उनकी कोश्टार स्रदा आर्या ने एक वीडियो में बताया है कि ट्विन टावर्स में मनीत के दो फ्लेट थे स्रदा द्वारा सेर की गए इस वीडियो में मनीत का दर्द भी साब दिख रहा है मनित ने वीडियो में बताया है कि मुझे 70% से भी कम का आमाउंट वापस मिला है जिसका मतलब ये है कि ये market value से भी कम है लेकिन मैं इस बात से खुस हों कि मैंने जितना निवेश किया था उसका एक बड़ा हिस्ता मुझे दोबारा मिल गया है मनित स्रदा से बातकित में ये भी बताते है कि एक तरफ जहां पूरा देश इन इमारतों को बड़े रोमाच और चाओ से गिरती भी देख रहा था वही दूसरी और मनित ने भी ये वीडियो देखे ही नहीं वे कहते है कि ये दोर मेरे लिए बहुत मुस्किल था मगर मुझे खुसी है कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा ये बड़ा एतिहास से कदम उठाया गया जो कि बहुत जरूरी था चलिए आप भी देखिए इस वीडियो का कुछ भाग अ not many of you know that the twin towers in Noida which were brought down recently Manit had flats in both the towers Twin Tower गिरे 9 second के अंदर उसके अंदर अमारे मनित के फ्लाट थे तो फिर गवर्मेंट ने आपको कितने पैसे दिये 70% much less than that much less than the market value much much less than the market value but I'm happy that at least whatever we invested a major chunk of it was it was a very difficult time but yeah I'm happy that Supreme Court actually took a stand